हाई मैं हूँ शबाब साभी और आप रहे हैं इन 24 हाई दस एवलन शार्मा और यह वाच्टिंग मी ओन आयनन 24 नमस्कार स्वागत है आपका इन 24 पर आपके साथ मैं हूँ प्रेटा सिंग बुलेटिन की शुरुवात करते हैं हेडलाइस के साथ सुक्मा में पुलिस को मिली बड़ी काम्याबी मुढभेड में मार गिराए गए 14 नकसली भारी मात्रा में हत्यार भी बरामत और भिलाईगर पुलिस को मिली बड़ी काम्याबी कोफोर विलर से गांजी की सप्लाई में लगा एक तसकर गिरफतार एक कुईंटर से जादा गांजा भी जब्थ जिले के वनांचल इलाकों में यूतो आए दिन हाथियों के आतंग की खबरे मिलती रहती हैं लेकिन कल रात करीब साठे ग्यारा बज़े जो कुछ हुआ वा किसी की भी रूख अपा देगी कॉर्बा वनमंडल के फुठा मुडा में देर रात जंगली हाथियों ने एक वरिद और एक बच्चे को पैरो तले कुछल कर मार डाला दोनों की छटवी छट लाश वनमंडल के कर्मियों ने बरामत कर लिया है मरने वालों में एक मासूम रोहित कुमार और इतवारी बाईश शामिल है जबकि दूसरी बुजर्ग महिला है वनमंडल की ओर से उनके परिजनों को 25,000 रुपए की ततकालिक सहायता मोहिया कराई गई है वनमंडल के अधिकारियों के मताबिक 27 हाथियों का दल इन दिनों जशपूर से फुठा मुडा बेला के जंगल में डेरा डाले हुए था इन में से 10 हाथी दल से अलग हो गए जिसके बाद इसी दल में सुरजपूर की तरफ से आए 6 और हाथी शामिल हो गए इस तरह इनकी संख्या करीब 26 हो गई कलिसी दल के दो हाथी फुठा मुडा पहुँचे थे वनमंडल के अधिकारी भी लननर हाथी के साथ लगातार हाथियों की ट्रेकिंग कर रहे थे उन्हें हाथियों के हमले का पूरा आभास था लिहाजा उन्होंने एहतियात तन फुठा मुडा के आंगन बाड़ी में एक दो परिवारों को ठहराया था दोनों परिवार पूरे दिन वही थी और फिर रात में खाना खाकर सोने की तैयारी में थे बताय जा रहा है कि करीब साड़े ग्यारा बजे दल से भटके सुरचपूर के हाथी आंगन बाड़ी के पास पहुँचे शटर में ताला लगने की वज़े से वह नहीं तूटा तो हाथियों ने भवन की खिड़की को तोट डाला खिड़की के तूटते ही एक हाथी ने अपना सुड अंदर घुसाया और टटोलने लगा जिस कमरे की खिड़की तोड़ी गई थी उसके भीतर चार से पांच लोग मौजूद थे और सभी सोय हुए थे तबी हाथी की सुड में एक बच्चा फंस गया और उसने उसे खिड़की से बाहर खीच कर जमीन पर पटक दिया गुसाय हाथियों का आतंक ऐसा था कि बच्चे को पटकने के बाद उसे अपने पैरों तले कुचल भी दिया जिससे उसकी मौत हो गई उसके बाद उस हाथी ने फिर एक बार खिड़की में सूट डाला और इस बार उसके चंगूल में एक बुज़ूर्ग महिला का पैर महस गया हाथी ने उसे भी बाहर खीच लिया और जमिन पर पटक कर पैरों तले रौन दिया देर रात हुए इस घटना से पूरे इलाके में संसनी फैल गई है हाला कि आज सुबा जब वन मंडल के कर्मी मौके पर पहुँचे तो उन्होंने शव को बरामत किया और फिर शिश अधिकारियों को पूरी घटना से ओगत कराया अर्वत आरज पर्फ़िया हैं तो उसके बाद दूसरा हांत ही पीछे से गया खिलकी के तोड़ा खिलकी तोड़ने के बाद मंड़ी तो यह घटना गए कि यहांतिया आज यहां पास निकलने वाला है आप लोग घर को खाली करतर सब अंगनवाड़ी चले जहाँ पक्का का घर है उसको कुछ नहीं कर पाएगा वोज हम सब मिल कर यहां आगा है वाई साथ उसके वार इस तरह भून कर आया फिर्की को एक दम जो कोर्ष धक्का मारा मेरे सीर पर गिरने वाला था खिर कि नहीं आप एक बार फूद द्यागे दहांति एक बार लड़का रिशे है आसार के वह ले पकड़ लिए इसके अम्मा तो भग गे पीछे पुले पकड़ लिए पहले फेंक इसे वह कर बाद में बड़े अम्मा रिश उसको ही पकड़ लिए उसको ही फेंक दिश बाहर उसके बाद खाना था बटन में उसको खाया और चामल खाना पकाने के लिए दो रहे थे वह चामल भी रखा था उसको भी खा दिया किते लोग इसमें खतम हुए हैं? नगरपाली का अध्यक्ष्य पार्शा देवम एल्डर में उपस्थित रहे खोरिया जिले में 36 गड़ जनता कॉंग्रेस जोगी के वरिष्ट पदाधी कारियों द्वारा एक के बाद एक इस्तीफा दिये चाने का असल सिला थामने का नाम नहीं ले रहा है अभी कुछ दिनों पहले ही पार्टी के जिला अध्यक्ष यवत सिंग ने अपने 500 समर्थकों के साथ इस्तीफा दे कर सब को चौका दिया तो वहीं जिला पंचायद अध्यक्ष जोगी कॉंग्रेस की प्रदेश कारे समेती सदस्य कलावती मर्काम ने भी अपने समर्थकों के साथ इस्तीफा दे दिया 36 गर जनता कॉंग्रेस जोगी एक के बाद एक इस्तीफा देने का सिलसिला लगातार जारी है इसे पार्टी की अंतरकला से जोड कर देखा जा रहा है कुछ दिनों पुर्व ही पार्टी के जलाध्यक्ष यवद सिंग अपने समर्थकों के साथ इस्तीफा दे चुके हैं अब आज पार्टी की प्रदेश्य कारे समेती सदस्या कलावती मरकाम ने भी इस्तिफा सौब दिया माना जा रहा है कि आने वाले दिनों में पार्टी के और भी सिनियर लीडर इस्तिफा दे सकते हैं ऐसे में जहां इस पार्टी को तीसरी ताकत के रूप में देखा जा रहा था वही लगातार इस दिफों के बाद पार्टी पूरी तरह से हांसिया पर जाती दिखाई दे रही है जोगी जी हमारे पार्टी के लिकाहि दिखाई जी आप तो किया था और अमीज जी को भी किया था आप लोगों ने भी जयान ने किया इसे में तो ब्लोग तरफान होता इना पार्टी तिया अपकि इस मेर्च पे तो नहीं हो जो एक और इसकी लिए देखते हैं कि आप अपर अपिस हुए थे हैं तो कि अभी दो तीन दीन पहले पूर में हमारे जोगी जोगी ती शतित के जंटा कांग्रेश के जिलाथ है अदर्णी मेरे चाचा जी अहीं को उपस्तित है अदर्णी जवक्तिन जी ने इसकी पार दिया किसी तारण बस पार्टी से नराज होके अपम 24 घंटे भारी वहनों के परिवहन और उचित देख रेक के आभाव में जिले की मुख्य सड़क पर जगा जगा गड़े होने से हर कोई हलाकान है फिर चाहे वा आम हो या खास हर किसी के लिए इस मार्ग पर चलना दूभर हो चुका है कटगोरा से कोरबा तक जाने वाली इस मुख्य सड़क की सुद कोई नहीं ले रहा है ऐसे में नई सड़क बनना तो दूर सड़क की देखरेक और मरमत तक की उमीद भी जिलेवासी छोड़ चुके हैं ऐसे में आए दिन घट रहे सड़क हाथसों पर देखते हुए उतरी श शीनव सामुहिक शमदान कर भरा गया सड़क पर उतर कर सुधार कारे करने को मजबूर इन युवाओं की माने तो जिम्मेदार विभाग द्वारा कराये जाने वाले कारे को ना होता देख वे मजबूरी में अपनी खर्चे पर यह कारे कर रहे हैं इन युवाओं की माने त काफी दिनों से एक बहुत बड़ा गड़ा बना हुआ था जिसमें आसपास के छेत्रे के रहने वालों ने लोगों की जान बचाने के लिए बहुत बड़ा ड्रम रख दिया था तो हम लोग करीब साल भर से उससे देखते हुआ रहा थे उसमें आट-dus मैने पले एक ड्रम वो फिर किसी ट्रक की ठोकर से आगे चला गया फिर उसके बाद एक वर ड्रम रखा गया वो और आगे चला गया ऐसे टोटल आज तीसरा ड्रम वहां पर रखा हुआ था तो हमारे इतने भी मित्र है हम सबने सोचा था कि हम इस रोड को अगर प्रशासन नहीं बना दी तो मिलर लेकर आते हैं और इस काम को सिमेंटर चला करें का रहें यहां पर हमारे साथ में हम कोशिक करेंगे यहां से लेकर गोपालपुर्ता के जितने गट्टे हैं आज भर दें। पार्साद है, उसको बोल चुके हैं, धर्ना दिये थे अपन लोग, धर्ना दिये उसके बाद सिप दो दिन के लिए काम हुआ था हो, चौता दिन फिरो ऐसी ही। सहीत बड़ी संख्या में युआओं ने शमदान किया। सेसेल प्रबंधन द्वारा स्कूल बसों के परिवहन में किसी भी प्रकार से यात्यात नियमों का पालन नहीं किया जाता। आज डिये वी एवं केंद्री विद्याले की परिक्षाएं थी और स्कूल बस नहीं जाने के कारण बच्चे एवं परिजन परिशान थे। जिन परिजनों के पास वाहन सुविधा है वे अपने बच्चों को ले कर गए लेकिन जिन के पास सुविधा नहीं थी वे नहीं जा पाए। मनुसार चलाया जा रहा है। इस कारण सभी बच्चे नहीं जा पा रहे हैं। इसको प्रबंधन एवं प्रशासनी कधिकारियों से संबंध में बात चीत कर कि इस समस्या का जल्दी निराकरन करने का प्रयास कर रहे हैं। यूज तो आपनों पडस प्रवीपर है थो अफ्सेंट हो रहा है। अच्छा तो अभी अभी बस काई को लिए खड़ा है। पास के कारा है। जब तक नहीं पास दिखाएंगे जब तक बैठाएंगा नहीं बसमे। बुलते हैं नहीं बेठाएंगे। पस भी नहीं बैठा पारहे हैं जो पात नहीं बना हम्हों भी नहीं बहुत है। बतने क्यों रखstarter है मेरगari को नहीं पता है हम लोग पारे हैं बहुत जिनसे बस की बेशारा है है उसका भी दबल बस चला नहीं रहें। नियम कानुन बनाती है। स्कीम हम बना सके। और कलेक्टर चुकी CSR मत के हेड होते हैं। मैंने यह भी कहा है कि कोई वेकलपी की व्यवस्था की जाए। और आज मैं खुद भी साम को सबेरिया मेनेजर NCPH कालरी से मिल रहा हूं। और इस संबंद में कोई रास्ता निकाला जाएगा। ऐसे हम जो हमारे नौन एसेस्यल इंप्लॉई के जो बच्चे हैं उनको छोड़ेंगे ने। उनको स्कूल तक पहुंचाएं। ऐसी व्यवस्था कुछ न कुछ करेंगे। बिलाईगर में फिर एक बार गांजा खोरों को पेट्रॉल टंकी के पास से गिरफतार कर लिया गया। पुलिस और क्राइम ब्रांची कारवाई से बड़े गांजा खोरों को पकडने में सफलता मिली है। काम से घर लोटने के बाद जब पिता को उसका बेटा नजर नहीं आया तो उसने अपनी पतनी से बेटे के बारे में पुछा माने जब बताया कि वह पासी मैदान में खेलने गया है तो पिता उसे धूनने निकल पड़ा यहां के रहने वाले रईस कुरेशी अपनी बीवी और बच्चों के साथ निवास करता है दो दिन पहले जब उसे उसका बेटा घर पर नजर नहीं आया तो वह उनके अमबेटकर भवन के खेल मैदान पहुँचा हुआ था जब वहाँ वहाँ पहुचा तो कुछ यूअक भवन के पास ही ताश खेल रहे थे पुलिस को आते देख सभी यूअक वहाँ से फरार हो गया जबकि रईस कुरेशी पुलिस वालों की नजर में आ गया पुलिस उससे कुछ पूस्ती उन्होंने उसके साथ गाली गलोच करत इसके बाद उसे वाहन में बिठा कर मानिकपूर चौकी ले जाया गया कुरेशी ने वहां मानिकपूर के चौकी प्रभारी के शिंदे से कारवाई की वज़ा जाननी चाही तो वे भड़क गये और लात घूसों के साथ ही बेल्ट से उसकी कथी तोर पर पिटाई कर दी इस 59 और 716 के तहत मामला दर्च कर दिया अब बोलने लगा साहब आइसी सी बात है बोलता चुप है गाली दिये में रखू अब बोलत रखो आइसा कि उसमें डाल दूंगो दुबारा जमानत भी नहीं होगा कौन ये गाली कौन दिया परभारी और राजे सुपाद है कुछ निस तुने बोलता है जबर जसी क्यावान और साथ सुला लगा कर दो अंदर डल दो और वहां सा पत्ती भी लगा दी वहां से बताईए पुलीस बारें वहीं पत्त भी मारें थाना ले जाकर कनवर्बेड मे बच्चे है क्यार पुलीस ही को और प्रभारी पड़ा नहीं आए है तो हम लोग तीन चाल ड़ने बैठेए जिवां में असी फिलिस अरोप है कि ताश खेलने वाली जगा पर उसका होना ही उसे भारी पड़ गया जबकि उस जगा पर वो अपने बेटे को ढूणने गया था इतना ही नहीं बलकि पुलिस उसे जोवारी कहे कर थाने लाई थी जबकि ना ही मौके से और ना ही उसके पास से कोई रकम या ताश की गड़ी बरामत की गई है इस पुलिसिया कहर से थर्राय रई सा और उसके एक अन्य साथी ने जन्दर्शन में अपनी लिखिश शिकायत जिलाधिश को सौपी है साथी मानिक पूर्चाओं की प्रभारी वा अन्य पुलिस कर्मियों पर कारवाई की मांग की है दर्री थाना के जलगाओं के पास खड़े डीजल टैंकर के सर्विस पाइप को खोल कर डीजल पार कर रहे एक पिकप के मालिक को रंगे हाथों पकड़ा गया है दर्री पुलिस ने उसे गिरफतार करते हुए जेल दाखिल कर दिया है CSP और दर्री थाना प्रभारी साधना सिंग ने बताया कि कल रात उनके थाना स्टाप के एक पुलिस कर्मी को जेल गाओं के पास एक टैंकर से डीजल की चोरी किये जाने की सूचना मिली थी इस सूचना को गंभीरता से लेते हुए जब दर्री पुलिस के स्टाप ने दबिश्टी तो उनके हथे एक पीकप और उसका मालिक अश्यक कुमार चड़ गया पुलिस उसे पकड़ कर थाने ले आई आरोपी अश्यक कुमार ने बताया कि वह पुधवारी शेत्र के गलिश पंडाल के पास रहता है जबकि उसका पीकप वाहन सबजी के परिवहन में लगा है अपनी पीकप के लिए वह डीजल टैंकर से डीजल पार कर रहा था पुलिस ने अश्यक कुमार से दो जेरीकेन में रखे 80 लिटर डीजल को बरामत करने में सफलता पाई है तरह के मामलों में पहले भी कई आरोपी आई बीपी गोपालपुर से हिरासत में लिए गए थे जो डीजल चोई के प्रकरण में लिफ्त थे आई एने 24 के लिए दर्री से भागवत दिवान की रिपोर्ट बुलेटन में फिलाल इतना ही देश और प्रदेश की तमाम खबर को जाने के लिए आप बने रहे आई एने 24 के सांथ आई एने 24 यूट्यूब फेस्बूक और ट्विटर पर भी देख सकते हैं वेब चलेल के लिए लोग इन करें www.i924news.n नमस्कार Hi, this is Sharwan Joshi and keep watching IN24 इतनी फिकल क्यों करती है तू इतना हो प्यार क्यों करती है रात में जब तक घर नहीं आओं तब तक क्यों जगती है मा तू नहीं हो भी तो बता मेरी कौन करें पर भ़्वाभा मिले हो तू हमको बड़े नसीबों से चुराया है मैंने किसमत की लकी जों से मुहाबत बरसा देना तू सावन आया है तेरे और मेरे मिलने का मौसम आया है सब जे जुबावे तो जिसीन से लगाना है प्यार में तेरे हद से गुजर जाना है इतना प्यार किसी पे पहली बार आया है Hi this is me Tony Kukkar, keep watching INN24